पर ऐसा क्यों है कि naruto और हिनाटा के दोनों बच्चों में स्पेशलिटी है? क्यों boruto के पास जोगान है और himawari के पास ऐसी बस्टेड एबिलिटीज? तो उसका आंसर बस यही है। हेलो गाइस, स्वागत है आपका boruto 2 blue vortex की एक और वीडियो में। आज हम himawari पे बात करने वाले हैं, पर इससे पहले एक चीज को याद रखना कि himawari के लिए boruto कावाकी है और कावाकी boruto, जो कि ओमनीपोटेंस की वजह से हुआ है। और लास्ट वीडियो में मैंने आपसे पूछा था कि boruto स्ट्रॉन्ग है या himawari, तो इसका आंसर है कि boruto, अभी तक की स्टोरी के हिसाब से boruto. और इसका रीजन है कि himawari पूरे 3 साल ट्रेनिंग नहीं कर रही थी। और ये मैं कह सकता हूँ क्योंकि अगर himawari 3 साल से ट्रेनिंग कर रही होती तो वो चोचो के साथ इस फाइट में छोटी मोटी गलतियां तो नहीं करती, जैसे जंप करके उसका शिकार बन जाना, वो चोचो को आराम से हरा देती। पर क्योंकि ऐसा नहीं हुआ तो ये कंफर्म है कि उसने रिसेंटली ही ट्रेनिंग स्टार्ट करी है, जिसको इनोजीन ने भी मेंशन किया था जब उसने himawari से पूछा था कि उसे अचानक से स्ट्रॉन्ग क्यों बनना है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि himawari को ट्रेनिंग करते हुए कुछ ही दिन हुए हैं। और ये बात himawari ने किसी को नहीं बताई कि उसके माइंड में क्या चल रहा था, कि वो boruto के बारे में क्या सोचती है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि पूरा विलेज उसे डांटे। पर अब himawari चोचो, इनोजिन और शिकाडाई पे भरोसा करने लगी है क्योंकि वो सब उसकी ट्रेनिंग में हेल्प कर रहे हैं। तो ये भी एक पॉइंट है कि himawari ने ट्रेनिंग अभी ही स्टार्ट करी है और इसीलिए अब उसे भरोसा हो गया है, तो वो बता रही है कि मैं boruto के लिए क्या सोचती हूँ। Now let's talk about her powers, क्योंकि himawari का फ्यूचर उसे कहाँ ले जाने वाला है ये तो इसी पे डिपेंड करता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल himawari के पास कोई तो ऐसी पावर है जो अभी तक हम सबसे हिडन है, जिसके बारे में किसी को नहीं पता। इवन डायमोन ने भी ये मेंशन किया था कि वो उसके अटैक से आसानी से बच सकती है, पर फिर भी वो चोचो से हार रही है, तो वो डायमोन का सामना कैसे कर पाएगी। तो यहीं पे एक बात है जो नोटिस करने वाली है, himawari के पास पावर है पर एक्सपीरियंस नहीं है। उसने बस चोचो के सामने जंप करने की मिस्टेक करी, इसीलिए वो हार गई, अदरवाइज वो उसे कड़ी टक्कर देती। और इस फाइट के बाद चोचो ने himawari के अटैक के लिए एक वर्ड यूज किया था। उसने बोला था कि उसकी किक बहुत हैवी है और इस हैवी वर्ड को आपको भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। अगर आपने अभी तक boruto manga को फॉलो किया होगा तो आपको एक फैक्ट पता होगा कि इस मांगा में जिसके लिए भी हैवी का यूज किया गया है वो इतनी पावर को रखता ही है कि naruto को आसानी से हरा सकता है। तो चलिए बात को गोलमोल करे बिना डायरेक्ट आपको इंसिडेंट ही बता देता हूँ। जब जिगेन naruto और सास्के के साथ किसी अदर डायमेंशन में फाइट कर रहा था तो वहां पे जिगेन ने naruto को एक बार हिट किया था और इससे पहले कि वो अपनी पूरी पावर का यूज कर पाता उससे पहले ही naruto अटैक के इम्पैक्ट से पीछे पहुंच चुका था। और मांगा में ऐसे ही 4 अटैक में जिगेन naruto को उसकी डेथ के बहुत क्लोज ले आया था और तब naruto ने भी हैवी वर्ड का यूज किया था। और शायद यही चीज naruto और डेल्टा की फाइट में भी डेल्टा ने बोली थी naruto के रासेंगान को देखकर। तो ये एक बहुत बड़ा साइन है कि Himawari going to be the strongest them all. वो एक दिन सबसे ज्यादा पावरफुल बनने वाली है, बस अगर मोमोशिकी कुरमा की तरह एक्ट करके boruto को अलग ही पावर ना प्रोवाइड करे तो। और I guess Himawari का चाइल्डहुड तो सबको याद ही होगा, जब उसने naruto को एक हिट किया था और naruto और कुरामा दोनों ही नॉक हो गए थे। himawari ने बस एक ही शॉट में naruto के सभी चाक्रा पॉइंट्स को हिट कर दिया था और उसके बाद कुरमा भी उससे डरने लगा था। पर जब शिकाकू naruto के घर में था तो एक टाइम के बाद, मतलब जब ये वाला इंसिडेंट हुआ था कि himawari को चोट लगने वाली थी, तो कैसे उसने अपनी पावर दोबारा से यूज करी थी और वो बच गई थी, यहाँ से शिकाकू भी उससे डरने लगा था। और ये मुझे मादरा और उसी की तरह पावरफुल लोगों की याद दिलाते हैं जिससे टेल बीस्ट डरा करते थे। तो सिमिलर सिचुएशन यहाँ पे भी है कि अब टेल बीस्ट himawari से डरते हैं। और डायमोन ने भी बोला था कि himawari के अंदर एक पावर है जो उसे स्पेशल बनाती है, जो हर उजुमाकी के पास नहीं होती। पर ऐसा ही कुछ स्पेशल कुशीना के पास भी था और इसीलिए पूरे उजुमाकी क्लेन में से बस उसे ही नाइन टेल को सील रखने के लिए चुना गया था, मतलब जिंचुरिकी बनने के लिए चुना गया था। और यहाँ पे आकर ये मिस्ट्री और बढ़ जाती है क्योंकि उजुमाकी क्लेन के बारे में हम बहुत कम जानते हैं। उजुमाकी क्लेन से ज्यादा तो हम उचिहा क्लेन के बारे में जानते हैं और इवन ह्यूगा क्लेन के बारे में भी हमें बहुत कुछ बताया गया है। पर जब बात उजुमाकी क्लेन की आती है जो कि सीरीज के मेन हीरो का क्लेन है, तो इसके बारे में हमें कुछ ज्यादा नहीं पता। शायद ये पहला एनीमे होगा जिसमें हीरो के क्लेन के अलावा दूसरे क्लेन वाले स्टोरी बढ़ा रहे हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। boruto 2 blue vortex के चैप्टर 1 में himawari ने मेंशन किया है कि वो naruto की प्रेजेंस को फील कर पा रही है, जो कि एक्चुअली में बहुत डिफिकल्ट है क्योंकि कोई सेंसरी यूनिट या कोई साइंटिफिक गैजेट कोई भी इसका क्लू नहीं पता कर पा रहा। इवन जब मोमोशिकी naruto को कैप्चर करके ले गया था तब सासुके ने भी अपनी एबिलिटी यूज करके naruto के चक्रा का पता लगाया था, इवन दो वो किसी और डायमेंशन में था। पर यहाँ himawari ऐसा नेचुरली ही कर पा रही है। उसने ना कोई ट्रेनिंग ली और ना ही अपनी पावर्स को बढ़ाने के लिए कुछ करा, पर स्टिल वो naruto के दूसरे डायमेंशन में होते हुए उसके चक्रा को फील कर सकती है। उसने कहा था वो कहीं जिंदा है, तो ये भी हो सकता है कि उसे सेंस तो हो रहा है कि naruto जिंदा है और कहाँ है, पर वो नहीं जानती कि वो कौन सी जगह है या कौन से डायमेंशन में है। पर जो भी हो, इस तरह की पावर को कोई नेचुरली यूज कर पा रहा है तो सच में ये बहुत डरावना है। और ये बात प्रूफ भी कर रही है कि डायमोन की बातें धीरे धीरे सच हो रही है। पर ऐसा क्यों है कि naruto और हिनाटा के दोनों बच्चों में स्पेशलिटी है? क्यों boruto के पास जोगान है और himawari के पास ऐसी बस्टेड एबिलिटीज? तो उसका आंसर बस यही है कि naruto और हिनाटा के पास जो चाक्रा है वो हागारोमो और हामुरा से एक ट्री की तरह चलता हुआ आया है और यहाँ पे ये दोनों चाक्रा एक दूसरे से मिले हैं, जिनकी वजह से जेनेटिक्स में कुछ तो हुआ है जिससे boruto और himawari दोनों के ही पास बस्टेड एबिलिटीज आ गई है। और इसका भी एक प्रूफ मैं आपको दे ही देता हूँ, आपको क्यों बोलने का मौका मिले कि मैं कुछ भी बना बनू के बोल रहा हूँ। तो एक टाइम पे मोमोशिकी ने बोला था कि boruto ओत्सुत्सुकी का चाक्रा इनहेरिट करता है, और मैं बता दूं boruto himawari से बस 2 साल बड़ा है और अगर boruto ओत्सुत्सुकी के जेनेटिक्स को इनहेरिट करता है तो पॉसिबल है कि himawari भी करती है। और इसीलिए डायमोन ने भी बोला था कि himawari स्पेशल है। But here is the case, हमें अभी himawari के बारे में ऑफिशियली कुछ और पता नहीं चलेगा क्योंकि अगला चैप्टर boruto की तरफ है, तो अभी और भी वेट करना पड़ेगा himawari की स्पेशल और हिडन पावर्स को देखने के लिए, जो कि ब्रांड न्यू एबिलिटी हो सकती है, जैसे कि जोगान हमारे लिए बिल्कुल नया था। तो चलिए आज के लिए इतना ही। boruto 2 blue vortex का चैप्टर 2 सितंबर 20 को आने वाला है, ज्यादा टाइम नहीं बचा है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए कंप्लीट hindi एक्सप्लेनेशन के लिए। And thanks for watching.